इकोनॉमिक्स में आज हम law of demand क्या है ये बताने जा रहे हैं। law of demand अर्थशास्त्र में सबसे बुनियादी कॉन्सेप्ट में से एक है। ये लॉ ऑफ सप्लाई के साथ काम करता है ताकि ये बात की व्याख्या की जा सके कि मार्केट इकोनॉमी संसाधनों को कैसे आवंटित करती है, साथ ही उन सामान और सेवाओं की कीमतें निर्धारित की जा सकें जो हमें दैनिक ट्रांजैक्शन में देखते हैं। law of demand ये बताता है कि खरीदे जाने वाले सामान की मात्रा कीमतों के आधार पर अलग अलग होती है। अगर सामान या सेवा की कीमत उच्च है तो उसके खरीदे जाने या मांग की मात्रा कम होगी, वहीं अगर कीमत कम है तो मात्रा अधिक होगी। ग्राहक खरीदे गए सामान की पहली कुछ यूनिट्स में सबसे पहले अपनी अति आवश्यक ज़रूरतों को पूरी करता है। मार्केट डिमांड कर्व बाज़ार में सभी कंज्यूमर्स के बीच हर कीमत पर मांग की मात्रा को व्यक्त करती है। कीमतों में बदलाव से डिमांड कर्व में बदलाव आ, आ सकता है। कंज्यूमर्स की पसंद आय से भी किसी प्रोडक्ट की मांग को प्रभावित करती है, फिर भले ही उसकी कीमतों में बदलाव ना हुआ हो। अर्थशास्त्र में ये अध्ययन शामिल है कि लोग कैसे अपनी असीमित इच्छाओं को संतुष्ट करने के लिए सीमित साधनों का इस्तेमाल करते हैं। law of demand उन असीमित इच्छाओं पर फोकस करता है। सभी जानते हैं कि लोग सबसे पहले अपनी अति आवश्यक ज़रूरतों और इच्छाओं को प्राथमिकता देते हैं, उसके बाद कम ज़रूरी इच्छाओं या ज़रूरतों की बारी आती है। इसी के आधार पर लोग ये देखते हैं कि कैसे उपलब्ध सीमित साधनों से इन प्राथमिकताओं को पूरी किया जा सके। तो ये law of demand है।